नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं कि Redmi 9 Activ में या Redmi के किसी और फ़ोन में आप किस तरह से Daily Data Limit set कर सकते हैं और नोटिफिकेशन बार में आप किस तरह से ये जो कंट्रोल सेंटर होता है, नोटिफिकेशन सेट बोलते हैं, वहाँ पे शो कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको मोबाइल में आपको ये देखना है कि कहीं आपके मोबाइल में सिक्योरिटी नाम का एप्लीकेशन है क्या। अब सिक्योरिटी का एप्लीकेशन, ये जो एप्लीकेशन होगा इस पर क्लिक कर लेना है। फर्स्ट टाइम खोलोगे कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा और यहाँ पे आपको डेटा यूजेज का ऑप्शन मिलेगा नीचे में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डेटा यूजेज का ऑप्शन नहीं मिल रहा है। अब डेटा यूजेज का ऑप्शन अगर आपको नीचे में नहीं मिल रहा है तो ऊपर में मिलेगा। देखो एक्चुअली में क्या होता है ना, ये अपडेट होगा ना तो ये यहाँ से उठ करके यहाँ पे आ जाएगा, है ना। तो डेटा यूजेज पे क्लिक करना है। फर्स्ट टाइम करोगे ऐसे आएगा। अब यहाँ पे आपका सिम लगा हुआ होगा और ये ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेगा कि कर रहा है अभी कि कितना इस मंथ में आपने अपना एमबी इस्तेमाल किया है। ये देखो ऑटोमेटिकली कर रहा है। तो अभी क्या करना होगा आपको, ये देखो ये कि यहाँ पे सेटिंग का भी ऑप्शन होता है। तो अगर डायरेक्टली आप, जैसे ये सिम वन है, सिम टू या किसी के लिए भी आप डायरेक्टली यहाँ पे जाते हो तो डायरेक्टली आप जाते हो तो यहाँ पे डेटा यूजेज नोटिफिकेशन का ऑप्शन होता है। अब डेटा यूजेज नोटिफिकेशन को अगर आप टर्न ऑन कर देते हो तो यहाँ पे ये चीज़ें दिखती है। पहले ही मैं बता देता हूँ शो करने का, क्योंकि बहुत सारे लोग सेट नहीं करना चाहेंगे, वो सिर्फ ये चाहेंगे कि आज मैंने कितना खर्चा किया और इस महीने में कितना किया। सिंपल सा चीज़ है, वो सिर्फ देखना चाहते हैं। ओके, तो अगर सिर्फ आप डेटा यूजेज पे नज़र रखना चाहते हो महीने का और आज का, तो आप रख सकते हो इस तरह से। लेकिन अगर आपको सेट करना है तो डेटा यूजेज के नीचे एक डेटा प्लान होता है, तो डेटा प्लान की सेटिंग करनी पड़ेगी। डेटा प्लान पे जाओगे तो यहाँ पे मंथली डेटा प्लान सेट करना होगा आपको। ओके, तो मंथली डेटा प्लान सेट करने के लिए आपको यहाँ पे, जैसे कि पहले मैं मंथ के क्लिक कर देता हूँ। तो मंथ में मैं ऐसा करता हूँ कि अगर मेरा डेढ़ जी बी का डेली का लिमिट है तो मैं फोर्टी फाइव कर दूँगा, जी बी में ही रहने दूँगा इसको, ओके कर दूँगा। और यहाँ पे टर्न ऑफ होना चाहिए, वार्निंग कर देता हूँ, एट्टी परसेंट नाइन्टी परसेंट इसको फुल कर देता हूँ, क्योंकि मंथली नहीं मैं डेली कर रहा हूँ। यहाँ पे रिसेट डेट एक तारीख, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। ये नॉर्मली सेट हो गया। अब इसी में डेटा यूजेज वार्निंग होता है, ठीक है। अब यहाँ पे जब क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे डेली का ऑप्शन मिल जाता है। अब यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना। अब साइज यहाँ पे, अब यहाँ पे देखो three percent of monthly data daily में, या फिर कस्टम सेट करना है आपको। तो डेली आपको कितना मिलता है, डेली मिलता है डेढ़ जी बी, ठीक है। अब यहाँ पे वन पॉइंट फाइव लिख सकते हो जी बी में, या फिर एम बी में कन्वर्ट करके वन जीरो टू फोर से मल्टीप्लाई करके लिख सकते हो। तो मैंने डेढ़ जी बी कर दिया, यानी पंद्रह सौ छत्तीस एम बी कस्टम में हो गया। जब ये डेटा ख़त्म हो जाएगा तो क्या होना चाहिए, वार्निंग आना चाहिए, तो मैं वार्निंग कर देता हूँ। अब यहाँ पे एक ऑप्शन होता है कि लॉक स्क्रीन पे भी चाहिए वार्निंग, तो ठीक है। डेटा यूजेज वार्निंग, तो यहाँ पे पाँच एम बी, सौ एम बी, मतलब कि अब यहाँ पे ना आप जो सेट कर रहे हो ये थोड़ा सा गलत कर रहे हो। मैं कैसे आ, ये बोल रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे जब आप एक बार सेट कर देते हो, मैं इसे नॉर्मली कर देता हूँ और इसके बाद क्लिक करता हूँ तो कस्टम का ये फिर से ऑप्शन आ जाता है। बहुत सारे लोग का ऑप्शन दोबारा नहीं आता है। तो मैं ना ऐसा करूँगा कि यहाँ पे वन पॉइंट थ्री करूँगा। इसमें क्या होगा कि इतना जब ख़त्म होगा तेरह सौ इकतीस एम बी और उसके बाद जस्ट पाँच एम बी और ख़त्म होगा ना, तो ये वार्निंग शो कर जाएगा मेरा, वरना शो नहीं होगा वार्निंग। तभी तो आपको पता चल जाएगा कि यार बस मेरे पास दो सौ एम बी बचा हुआ है। जितना बच चाहते हो, जितना पहले आपको पता चल जाए उतना एम बी कम कर लेना पंद्रह सौ छत्तीस में से, डेढ़ जी बी वाला है तो, वरना एक हज़ार चौबीस से मल्टीप्लाई कर लेना जितना जी बी आपको मिलता है। तो ये मैंने कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है। और ये जो आप देख रहे हो ना, ये सेट डेटा यूजेज ये, ठीक है, तो ये भी वही चीज़ है, ये सिम के ऑप्शन है, जैसे कि सिम वन में सिम टू में आप सेट करते हो लिमिट उमिट लगाने के लिए। तो डेटा यूजेज की फुल डिटेल वाली वीडियो देख लीजिए आप। टुडे और यहाँ पे रिमेनिंग दिखा रहा है आपका, यानी कि महीने का आपका इतना जी बी है और आज आपने इतना खर्च कर लिया। अब, अब आपका जो सेट है लिमिट आज का, उस पर जाएगा तो वार्निंग मिल जाएगा। तो इस तरह से आप सेट कर लेना नॉर्मली। तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।